कि नमस्कार मेरा नाम शिवा कुंदेर है और फिर से आज हम लौट आए हैं आट अन क्लिक के पेज़ पर और जो हमारी आज की जो गेस्ट है यह बहुत ही खुपसूरत एक्ट्रेस हैं बहुत ही कमाल का भिनाय करती हैं और कॉमेडी में इतना जबरदस्त हाथ है इनका बहुत कमाल की टाइमिंग है और आप इन्हें देखते भी होंगे एक जो अभी सीरियल चल रहा है सब टीवी में हप्पू की उल्टन पल्टन इसमें जो एक किरदार करती हैं जो लीड एक्ट्रेस हैं कामना पाठक जी तो यह कुछ ही दिर में हमारे बीच आ जाएंगी हम से हुई और आपको भी जो लगे जैसे ही लगे जब तो आप सवाल पूछते जाएए जरूर हम उसको भी इंक्लूट करेंगे और यहां कामना दिदी आ चुकी है तो मैं उनको एड करता हूँ जाचिए हम जो मैं परणां को इस अदिदी आप देखो एसी हुए अच्छी अभी अभी मूंबाई से आप लॉट आए अभी अभी घर अगया होंगे तो इस समय अभी लॉक्ड़न बे मयुष्या विपूट aikाइद पट्रय कि custe किसे रहाए ज़시 जबाटते है ड़बी जब रहें लोगीतों का पिटारा खुल गया है तो हम बहुत से गाने गाते हैं, कि ए 한번 बैठ है टू यह जिस समय हम आप से बात कर रहे हैं यह समय मेरा होता है गाणा-गाने का तो मैं 7 बजे तक हमारी मंडली जमती है और गाना उने गाते हैं फिर ठक जाते हैं उसके बाद कमाल की भूख लगती है तो फिर खाना खाते हैं तो सुबह उठो काम करो गाओ बजाओ उसके बाद यही चल रहा है अभी पिछले दो महिनों से तो यही चल रहा है तो जैसा कि आपने कहा कि लॉग डॉन में आप एक खाजाना कुला है आपके घर पे एक लोग गीतों का तो किस तरीके की गीत गाना पसंद करती हैं आप मुझे तो देखो हर तरह के गीत अभी जिसे मेरा भी नया इंप्रस्टा है राई जो अपने राई गाते हैं तो राई का अलग अलग मैं मैंने अवधी में भी गाने गाये हैं अवधी और बंदेल खंडी ब्रज ब्रज भाषा जो है मत्रा साइड में जो लंगुरिया गाई जाती हैं भजन भी बड़े प्यारे प्यारे भजन होते हैं उनके विवाह गीत कृष्ण और अधा को लेके बड़े कमाल के होते हैं वर्साने साइड के जो गीत हैं और फिर एक अभी कजरी में सुन रही थी मालनिया वस्थी जी को बहुत पुरानी कजरी है गौहर जान गा अलग अलग भाशाओं में कर दियो तो कजरी का कलेक्शन मेरे पस बहुत कम है जरा तो क्योंकि बेसिकली वो सब्सक्राइब वाली कजरी होती है तो मुझे जितने भी यूट्यूब पर भी जितनी मिल रही थी कुछ डैडी को आती है क्योंकि हर शेत्र के हिसाब से कजरी प कितना कुछ समेट लूँ क्योंकि बहुत रेरली मिलती है यह चीजें तो बस इसी में लगी हुई हूई हूँ तो जैसा कि मैं क्या सबी लोग जानते हैं कि आप बहुत यह खुपसूरत एक्प्रेस हैं और जो टाइमिंग है वो बहुत कमाल किया आपकी और देखते हैं तो गाने में इतनी पकड कैसे शुरुआत हुई आपकी गाने की कि अब मुझे गाना चाहिए या पर आपने गाना शुरू किया यार बच्पन से ही गाती हुँ मैं मेरी कोई ट्रेनिंग नहीं है बच्पन से गाते हुए मम्मी कोई सुना है बच्पन से गाते हुए तो वही मेरी नानी बेग्राउंड से बहुत लोग सब गाते हैं, दादी कहते हैं कि दादी का ननिहाल पक्ष बहुत गाने के शौकीन रहें, मेरी मम्मी की शादी ही इसलिए हुई थी, कि बहु को गाना बजाना आता है ना, क्या खाना बनाने आता है इस से शादी नहीं हुई, गाना कि बवंजे लगता है, तो मुझे कि आज के समय में सब बताना चाहिए way расп कि से कहानी किसा है कि तुम्हीं बई है भुए लगत अछा लगता सुनके मेरी मम्मी ने कुछ भी काम नहीं क्या में 14 साल दादी नहीं बैठके क्योंकि मम्मी की बहुत कम एज में शादी हो गई थी और डैडी बड़े हैं मम्मी से काफी तो उसमें मम्मी को खाना बना बना के दादी कलाती थी तो सरफ दुपहर में गाने चलते थे को जोग जुड़े भी हैं अगर आपका मन हो तो जरूर क्या गाना गाने की कुछ पंक्तियां अगर गुन-गुना है आप अच्छा गाने के पंक्तियां मैं गाही देती हैं एक एक बजन है मुझे बहुत अच्छा लगता है बचन धराए लेओ गंगा की धराए लेओ चाहे जमना की धराए लेओ बीच सरियो में मो को ठाड़ो करवाए लेओ मारो मत मयामों से बचन धराए लेओ मारो मत मयामों से ये एक अदबुत बहुत कमाल बहुत सुन्दर तरीके से आपने गाया ढोला कोला कोटी तो और मज़ा आता है मुझे बजाने नहीं आता है मम्मी बजाती है तो बड़ा अच्छा लगता है तो लोग का जो रुझान राजे से मुंबाई चले गए आप बहुत सारे बहुत बहुत बार ऐसा होता भी होगा कि बोलोग तो कुछ भी नहीं है मुंबाई जैसे शहर में बोलते हुए टेक्नोलोजी आ गई है यह सारे चीजे उस समय कभी आपको लगता है कि आप बताना चाहिए लोगों कि टेक्नोलोजी से भी बढ़करी फिलोस्पी है लोग कभी ऐसा अभी कभी ऐसा सिचुएशन आया I think मुझे तो ऐसा नहीं मैं तो बहुत ही जुड़ी हुई हूई हूई लोग गीतों से चीजों से तो मैंने मुझे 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 कोई शहर नहीं बदल पाया मैं वैसी की वैसी हूँ हूँ डफिनिटली आप सीखिये जानना बहुत अच्छा ह लेकिन अपनी चीजों को भूल जाना, ये गलत है, जो आप सीकर रहाइ रहे, शीजों को सीखते रही। ये अच्छा है ये बुरा है, ऐसा नहीं, वह तो बुरा अच्छा भी हम ही बना देते हैं, चीजों को. तो गाने भी आप देखिये ना गाने रैप हो जाते हैं तो जो पुरानी हुने तो मैं जरा अब ओल्ड स्कूल बोल दीजे आप मुझे तो मुझे वही चीज़े अचे लगती है मुझे वह परवा है धोलक वहलक मुझे बजाने नहीं हाता है वरना बजाके मैं आपको सुना देती है जरूर कभी ऐसा मोगा आएगा तो बैठें के साथ में बस एक थापी आती है तो यह दोलक की भी हम लोग उने बैंड बजा दिये कहते हैं एसी को रखना नहीं चाहिए मुझे बजा बजाके ना कुछ मसाला होता है शायद धोलक का वह निकाला है अख़़जी आठर दीडी जिससे कि आप मुंबई तक का एक बड़ा एक सफार है तो जिससे आप से बात कर रहा है तो मुझे आपने बताये कि थीटर भी आपने किया है तो कैसे शिरुवात हुई आपके थियेटर की जो यात्रा कैसे शुरू हुई इस तरीके से? मैंने थियेटर ही किया है, स्क्रीन तो अभी शेयर कर रही हूँ मैं और तीवी में अभी कुछ सालों से काम करने लगी हूँ मतलब देखा जाए तो अच लंबा चलने वाला सीरियल ये मेरा पहला ही है तो थियेटर ही किया है, तो स्ट्रीट प्ले से शुरुवात हुई थी पहला पहली बार जब प्ले करनेंगे, सब कुछ डालोग ही भूल गी मैं, ब्लैंक पांच साल की तो कोई डालोग नहीं थे, शायद रियाक्शन ही थे, मैं जोकर बनी हुई थी और उसके बद स्ट्रीक पहला प्ले करनें गई तो मैं सब चारी डालोग ही भूल गई तो वह पहला आज तक मुझे आद है जब मैं अधिशन देने गई थी तो अधिए जब मैं आदिशन देने गई तो यह थी और इसी सीरियल का ही कुछ आदिशन चल रहा था था तम मैं पढ़ती थी वहां भी गई तो जैसे हुआ बोला एक्शन तो मैं सारे डालोग बुल गई और मुझे अपने प्ले के उन्होंने भी रोका नहीं भी बीशमें फिर काड बोला मेरे ही डालोग खतम हो गए तो मैं रुप गई और बोले कि अपने क्या सुनाए मैं आपने क्या सुनाया था तो प्लेक अपने यहां थी अदेट बड़ रहा तो मैं सब डालोग बूल गई इसक्रिप्ट वाले तो म ब्लैक आउट ही हो गया मुझे सब कुछ भूल गया और सिर्फ लेकी लाई नहीं आद रही तो थियेटर आप तुम्हा सवाल देखो भूल गई मैं क्या था कि जर्नी बेसिकी है थियेटर की शुरुआत किस तरीके से अपनी की मैं लोकित समयती डैडी के साथ ही घूम घूम के अलग अलग जैसे कुछ भी अब धर्ना कहीं चल रहा है मिदा पाठकर जी है और मेरे ताओ जी है तो दैडी अक्तिविस्ट रहे है तो उनके साथ किसी भी जह हो NTPC हो या किसी और चीज जब जल जंगल जमीन के बात आती है तो उसको लेके पहला नातक मेरा वही नातक था जब मैं बहुत छोटी थी तब तो इतना समझ में नहीं नहीं आता था कि अपनी बात कहनी है कि गाने मुझे बहुत जल्दी याद हो जाते थे और गाने की गानों के सब मतलब समझ में आता था तो शुरुवात मेरी ऐसे हु कि आप नातक लिखे हुए नातक, पहला नातक था अंधेद नगरी चौपट राजा, तो ऐसे से शुरुवात हुई, फिर नातक खुद लिखने लगी कुछ सब्जेक्ट बना-बना के, जैसे एक असिक्षा की उपर लिखा था नातक, तो इस कॉलेज में गई तो एक और प्लेज कैसे होते हैं, तो ऐसे सीडी दर सीडी आप चड़ते हुए, तो समझ में आया, और फिर मुंबई में एपता के साथ जुड़ी रही और अलग-अलग ग्रुप के साथ काम करती रही, फिर जाके, नहीं टीवी, और फिल्म के नाम पे तो एक छोटा सा ही करेक्टर थ यहां पे योगेश भाईया भी जुड़े हैं, योगेश त्रिपाटी भाईया, आओ, रादे रादे बोल ले हप्पू, यहां बहुत सारे लोग बोल भी रहते हैं कि आप एक बार अपने किर्दार में उनको सभी को हाय बोलिये, तो भाईया, आप सभी को रादे रादे ब आप गाते हैं, आप लिखते हैं, तो आप जुड़िये, आटन क्लिक से, और शिवा और नीरज भाईया बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इसके लिए, तो यह हमारा ही मंच है, हम जैसे हर कलाकारों के लिए हैं बेसिकली, तो आप सब या जुड़िये, और हमें बहुत ही मैंने एक बार अपने Instagram ID मेरा नाम लिखा था, Metamorphosis, तो यह तुम बहुत ही कथिन हैं, हम तो बोली ना पाएं, जे कौन सो कर दो मुंबाइं हो्धिये, क्यक्को अपने में हैं, तो कि अपनी तो तो दीदी, जिसे आप जब मुंबई गई तो मुंबई में कैसे शुरूआ तो या लगा कि आप तो मैंने थोड़ा थीटर कर लिया और मुंबई में आप जाके तो क्या थौट लेकर गई थी कि अब मुझे क्या करना चाहिए या पर उसमें अचिज़ तो पहले कि शुरुआज हिया कि कुछ की छिर्वाटे थिना मैं इतना थेय lineage कर लिया है थे सें थी Sesह के जो किया थे चैम यह नहीं कि मैंने 15 फ्ले टाम यह था है, जी शे कहता है कि कही साल देने के बावजूत भी हर दिन आप वह काम थी मुझे लगता है हर समय भूपने बहुत नहीं होता है तो मुंबई में पहली बात तो तो आप में कोई नहीं बोलता है और कहां आप गलत जा रहें, शायद सिखाने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं जहां पर, और सही जगा पर आगर आप पहुंच जाते हैं, यह वो आपका अप्जरविशन होना चाहिए, कि आप सही जगा पर आप पहुंच गए हैं, तो इतने रड़ी हो के आप सभी को जाना च जाते हैं, और वो थेटर भी करते हैं, वो जो भी फिल्म भी करते हैं, जिसके लिए वाएं वो भी करते हैं, वो जो चाहते हैं कि मैं आज ही आए हूँ भई, आज ही हीरो हीरोई बन जाते हैं, लोगों ने कहा है कि तुम कमाल के लगते हो, और कमाल के लगते हो, और कमाल का थेटर की है, मुझे ज़र अधिकत है इस बात से कही बारी पुझा है आपने कितना काम किया है वो कुछ नहीं है, हर बार आप ते जो काम होगा वो तो नया ही होगा आपको बहुत कुछ छिखाएगा जब आप पहले प्ले को करते हैं दूसरे गुरुप के साथ जुड़ते हैं तो वहां का अनुभाव डफिनटली अपके एक दम नया होगा आपको ऐसे नहीं होते हैं कि आप ब्लैंक नहीं हो जाते हैं जिसे मैं पहले नाटक में ब्लैंग रहे थी, दूसरे नाटक में ब्लैंक नहीं हुई। तो आपको धनेज करना है कि और आप ढूल जाते हैं, तो आपको मैनेज करना है शुट बढ़े लोग हैं सब नई-उझी सिर्फ मैं ही हूं। आप पच्चे भी बहुत सालों से काम कर रहे हैं, मुझे लगता है सिर्फ नियू कमर सिर्फ कामना पाथ है कि यह आप तो आपको डर नहीं लगता है, अगर आप भूल गहे हैं, तो आप चीज़ें कवर अप कर लेते हैं तो वो ब्लैंक नहीं होते हैं तो यह आपका अनुभव है, आप काम करते रहेंगे, कितने सालों से आप काम कर रहे हैं, वो आपके काम मे दिखता है असर डिखता है यहाँ पर नीरज भए है कि मानते नहीं है, यह आप ही का है ऐसा अब आप सेट पर जाती हैं, तो कई बार ऐसा भी रहता होगा, कि कुछ लाइट का इशु हो गया, या पर कुछ भी, एक स्वाय जिप, कुछ भी इशु हो सकते हैं, उस दौरान आप चुप रहना पसंद करती हैं, या पर किसे से बात करना हैं, वहां पर कौन से, किसे बात कर इन करते हैं, अब जो है, किनका धिपेंड करता है, किनका सीन है मेरे साथ, हऽआ यह साथ, सीन ही बात कर रहे हैं, और ऐसे चुप टो नहीं रहती हो, मैं बे मतलब भी नहीं बोलती हो, कुई है, आपस में तो अपने आप बात शुरू होई जाती है, या रही लाइन यह कर तो तो मेरे वह बेंगे जाते जाया इतो मेरे दिमाग में दिमाऎ आपके असरे सेन सीन Wyatt जारे एप Daim AR 내 back कैंडर में टीर्टर सरा खड़े और कलेकं मैं अजह मैं ख़ए क commitment to वो इसे शुरूरात होती है, तो वो सीन के बारे में ही बात चलती है, वो मेरा वह नहीं पालतो कुछ लाती है, सेन ही जलता तो आफे रहती है वो सीन चलता रहता है, मेरा भावन बेकर करती बात है, मैं स्पहुल इसे आएं means, मैं require some बोलते हुँ, तो हैं थोड़ो भागना मत थेहराव लेनाँ, मैंने कहाँ, हँए हो हो, भाँ हम थेहर लीए तुम चिन्ता न करियो तूप यह पीसे हो तूपको रखेंगी, बोल देगी, तो कहते हैं तुम अर।प न आध पली मत हो ना, आराम से रहना, मैंने कहाँ, तो वह बहुता कि इसें कि अज़ बात होती है और यही जिसरा आपने बोला कि कभी Mumbai कोई गया है तो उसे यह नहीं बताना चाहिए कि मैंने कितना थीटर किया है यह और वहां पर फर इस तरीके से है तो मुझे लिगता है कि पढ़ कर जाना चाईए Mumbai या फिर हमें थीटर करके ही जाना चाहिए मुंबई किसी इंस्टिटूशन में पढ़ कर जाना चाहिए यह किस अद तक सीमित है जैसे मैंने भी इस पढ़ा ही लिखा है कि डेफिनिटल आपको आप जानते किसी दखा पर मैं तो कहती हूं कि मैं खुद जैसे बैरी जान तो आप वो सही जगा ढून भी लेंगे आप सौ लोगों से पूछेंगे किसी की चीज की तैयारी करते हैं किसी एक्जाम की तैयारी करते हैं तो हम हर तरह से कुछ कहां से क्या नोट्स मिल जाया है सीनिर से बात करते हैं सब चीजे तो आप वो सही जगा पहुँचेंगे ही तो किसे इंसिट्यूट में जाना, तैयारी करना बहुर अच्छी हो, आपकी चीजों को और तराष्टा ही है, मांजता ही है, तो मैं तो बिल्कुल इसको सपोर्ट करती हूँ, कि अगर आप, मेरा बहुत मन था कि मैं नस्डी में जाऊं, पर मैं नस्डी में जा पाई, और मेर एज कम थी, तो मेरा फॉर्म एक्सेप नहीं किया, जब मैं ग्रेजवेशन किया, उसे बाद मुझे मास्टर्स करना नहीं रहा, तो मैं ने देली छोड़ दिया, तो मैं इंदौर आगे ही, फिर इंदौर से फिर मैं मुंबई चली गई, यहां पर एक सवाल है दीदी, तो मैं मुंबई जाती है, पर उसको बनाए रखना के लिए, कोई आपको कुछ जब गई आपको इसे नहीं डालता है, कि यह करना ही, आपको खुद का भी मत होता है, प्रेशर ऐसे प्रेशर चुछ पोई नहीं रह सकता है, किसी भी चीज के लिए, तो वह आप भी है, जो अगर तोड़ेंगे तो आप खुद ही तोड़ेंगे, सामने वाला नहीं तोड़वा सकता है तो आपको खुद पे काबू करना आना चाहिए एक और सवाल आया था कि आपकी नजर में फोग्या ट्रेरिशनल गानों को नया करके पेश करना इसको आप कैसा देखती है खुबसूरती उसकी वही है कि उसमें धेंड़ना धेंड़ना नहीं आड़ करो वही डोलत रहने तो जो वहां का ही है अगर नगाला बज रहा है तो वही रहने दीजे वह जो mixing हो जाती है ना जो कहते है कुछ instruments की जो क्या करते हैं मिक्सिंग करते हैं जिसे मेरा एक भाई है तो वह साउंड प्रडूसर वह सार गाने मिक्स करता है सब चीजे तो वह एक अलग ही है वह एक अलग दुनिया है और फोक को आप वही फिर उसके खुबसूर्ती चली जाएगी मैं मुझे नहीं लगता कि उसमें कुछ चीजे और आप एड करिया मैं मुझे नहीं लगता है वजर वो धोलग के साथ है तो आप भूलक के साथ गई है मजीरे के साथ गई है किसी बासूरी के साथ है हर मोनिय के साथ उसके अलग खुबसूर्ती है बहुँ अचीव इसको क्यों तोड़ना चल्ड़ना हैêu एपन नहीं दुन में गाई है बिल्कुल गाई है उसका स्वावागाफ है बिल्कुल आपना कुछ नहाया उसमें अड़न करना चाहते है यह ज न जी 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 जाुडू घरीrod говорить है जिजिए अब इन दॉर में काफि समय रेि है stains जी रुए ना उपात है यह बहुत भावी हमें को बीच में रोक रही हो कि भाईया हम सीधिन के ना है तो बाहुत बच्ठन हमारा बेक्ष हमेह बीता है तो एक से लेके बारवी तक परिक्षाम वहीं पर पास की हैं, वोके बाद हम गवा दिल्ली हो, हमारी भाषा में बहुत कुछ एड हो जाता है, जैसे कि अवधी भी आजाती है, अवधी बहुत मिलती जुलती है, हमारे बगहली बिल्कुल, तो अवधी भी आज़कल क्योंकि बुदेली भाषा में काम करें, तो बहुत जादा बुदेली है, तो बीरी परिक्षा, मैंने पूरे स्कूलिंग, मेरा बच्पन बीता है, सीधी में, जिला उसमें सीधी हुआ करदा था, विंदनगर में रही हूं मैं, और उसके बाद मैं डेली में गई, मैंने ग्रेजवे हम साथ में काम कर रहे थे, हमारी हेड में रुआ कर दी थी, भाषा, बहुत कमाल क्या थे, दोनो, थैंक यू सो मच, आप लाइब में आए हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं, दीदी मैं यह पूछ रहा था, कि जैसे कि अभी आपने कहा, कि अभी आपने बोला कि हम सीधी किया हैं, या फिर हमारे, तो एक बार ऐसे बात करते हैं, ऐसा आप में बोला था कि, सीधी, लोग जानते नहीं हैं, तो पहले लोग प्रमोट, हमेशा, इसका क्या सफर रहा है, जैसे कई बार ऐसा होता रहा है, सीधी कहा है, मैं नहीं बोलती थी, बिल्कुल, यह इतिफाक हुआ हुआ है, मैं अपने अंदोर में जब मैं deduction मुझे पूछा गया कि आप कहा सेय तो मैं नहीं है, सीधी, सिंग रोली, तो लोग जानते नहीं हैं, पतना का दोर ठखिर भी लोग जानते हैं, सीधी, सिंगुल, ड्रन अंच्छन міra घाली, किसी वोज पता इंधी स्वकी नहीं से हूँ नहीं सोथ हुआ कर बना मेरी पूरा MP मेरी है भीट है मेरी मुलाकात हUI निरज भेया से तो बने पूचह कहा ईहां से हम कर एरे थो और तो ऑडे हैं भीर जिल्टाहि कि बढ़ टो था मेंव कर यहां कि अुदे मै अभी तो उतना शेज के विठ्ट आहर देत बहुत पजयात है इतनी सब से 20 का oh ने तो भाद मैहा तभ भाईयाने कुछ ने कहा उसके बाद रहने कहा कि सीधी जानता है कि इक्यामन डिवशिय है और नातक कि आपका पूराइ ज़र पूरा सेश्टिवल चल रहा है वहां सी इदी को लोग जानते हैं अविशसिडी को जानता है तो वो खुशी बताएं से बहुत खुशी ही ते बहुत खुशी हुई थे मैं पहला इंसान मुझे विला जिसको मालूम है कि सीधी अच्छा सीधी और बहुत बाद में यह बोला तो मैं जब दी मिलती हो तो यह कहानी जो है यह मेरी हर बार रिपीट होती है और आज तुम ने जो सीधी को पहला इंसान जो मिला जो सीधी को जानता है और अब भयग इस मुकाम पर पर पहुत कर्फान, आपको अपने शेत्र से जुड़े रहना चाहिए और यह सारी बात बतानी चाहिए कि मैं यहां से हूँ, मैं यह बोली बोलगे उपी से हैं तो आपकी बोली बोलेगी, आप इन दौर से हैं आपकी बोली बोलेगी मुंबई वाले आजाएंगे तो न की बोली बतादेगी कि वह मुंबई कहां से तो आपकी बोली बोलति है उसको कितने दिन तक पायंगे ठुपाई नहीं सकते तो और वह चुपाना भी किसली है मुझे तो बिल्कुल मैंने तो कभी ने चुपाया मैं तो थख गई लोगों को बता बता कि CD भई या सीधी इनको पता ही तो तब मैंने बोलना शुरू कि मैं MP से हूँ लोगों को मालूम चला ही ने कि CD के लिए मैं 4 गंटे लग दे लग दे लिए कितना जरूरी है अपने शेत्र के लोग संस्कृत से जुड़े हुए होना आपकी संस्कृतिक की जलक कहीं न कहीं आपके काम में दिख जाते हैं अब देखो जैसे यह जो शो कर रही हूँ मैं हप्पू की उल्टन बलटन तो अगर मुझे ये ब्रज भाशा मैं ब्रज वाली बंदेल खंडी बोलती हूं नहीं पता होती है या उनके गीत जो हम फिलप देते हैं जो एक्टर एड़न करता है तो वो आप अपने इंपुट आप कभी देही नहीं पाएंगे अगर आप जुड़े नहीं हैं तो वो कहीं नहीं आप आपके अंदर वो ची एक बोलती है राधे राधे बहा दढे की टीडा। मैंने ऊरें बोल है अम्मा राधे राधे बोलौ है तो इतना उ ख्या हो जो जोग जाते है आपसे वहां के भूट बोहत जोग जोगिताव एक्कोश एप घप चाहिव मतुराग में हूँ मैं, मैं अपने ही शहर में हूँ मैं अपने ही गाउं में हूँ तो ये और खुशे मिलती है आपको लोगों के ओर करीब पहुंचाता है अगर आप अपनी संस्पिति अपनी जगा से अपनी कला से अप जोड़े हुए तो आपका प्लस पॉइंट ही है कि आपको वहां की भाशा भी आती है, आपको वहां का गाना भी आता है, क्या गीत गाये जाते हैं, वो कहीं न कहीं आपको कब help कर जाएंगे, कब वो चीज़ें, आपकी मुझसे खुद बखुद निकल भी जाती है, मेरे मुझसे ऐसी निकल गया, मैंने लोरी चंदा मामा के यहीं सुनाई, मैंनी मास्य hoדי, मैंनी मांसे जो सुनी थी, लोरी लला गये थे, टला हनाव, नट बडिय ने पकड़ो系रं लला कहें लिल् 쉽, मैंने जो मय जाये, जमांन, अब नही है, तला हनाव, उलई मतलब तौला, कि छोटे बच्चत गया, अट्य ने पकड़ लिय उनका कान कि अप्तलाब में तुम नहाने आये हो हनान दो तो ये लोरी मैंने सुना थो तो मैंने चंदा मासर ने बोला कि बच्चे को तुम सुला रही हो मेरा I think अगर मुझे पता ही नहीं होता तो कैसे मैं क्या गाती मैं वही गाती चंदा मा मदूर के वह अच्छा है लेकिन वह सुनाए तक अगर अगर मैं बदाईयों का दिखा रही हूं, तो वहां जो हमने सुनाएं, वह हम गायें तो और सोने पर सुहागा हो जाती हैं जी-जी-जी और आपको जोड़ देती हैं, लोग आप से और कनेक्ट भी हो जाते हैं सही है अभी तो खो आप एस़ लगता है कि वहां subscribed और नबज जाना है कि अंदाओर का ले जाना है कि अंदाओर का फूर बहुत फिमोस हैतो । कभी आपको ऐसा लगता है कि अभी थोड़ा रेस्ट चाहिए माझे और पिर मैं विंदाओर जाके आती हो तो पिलकुल यार मैं भुछ खाने की शौकीन हूँ तो मुझे हर फ़ते में लगता रहता है कि एक दिन मिल रहे है कुछ घंटे ही मिल जाओं और खा कर आजाओं बहुत बाहर खाने की शौकीन मुझे मम्मी के हाथ पहाना बहुत पसंद है सरासा की कुछ को जिए जोशी जी के दही बड़े बहुत आदा है सराफा में गडाडू बहुत पसंद है कुछ कुछ चीज़े हैं जो और आपको सिस्फ इंदौर में ही मिलता है खाने को और आपको कहीं नहीं मिल सकता जैसे मुझे विंदे नगर की फुलकी बोल गप्र पार वो हर जगह का अपना एक टेस्ट होता है तो भईया डेफिनिटली मिंदोर को मिस्करती हूं है सेव मिस्करती हूं है सेव खता मुझती है पुहे पर डाले भाले तो बहुत देमांड होती हो गई वास्ने दोर जा रही हो तो तुम जारी हो जर जिरावन लेके आजाना, मैंने कहा रहे तुमारे जिरावन, सेव ले आना तो, मेरे कपड़े कम और मेरे अटैचिव है यही सब समान बहुत होता है मैं बहुत कम देखो पढ़ती हूँ पढ़ती है बहुत बहुत है नुदो कोजा लगती है नुदो कम देखो मंटो के तो, मैं पर दस्तावेज उठाटा, खरीज लिया था मैं तो, कुछ-कुछ कहानिया पढ़ी बहुत तो कुछ बहुत जादा मैंने नहीं पढ़ा है, सुना किस से कहानियां सुनी बहुत हैं, तो बहुत मन किया तो फिर वो किताब लेकर आई और पड़ी, तो मुझे गजलों का बहुत शॉक्ड, मैंने का गाने होने का मुझे मेरे बहुत इंट्रेस्ट रहा है, तो वही शेर औ सुनने का बहुत शॉक्ड, खट-खट लिखने का बड़ा शॉक्ड, तो वहां चलता रहा, मैं पैन कॉपी जरूर लेकर जाती, कविताओं की ना, कुछ कविता पाट कहीं हो रहा हूँ, तो मैं खट-खट लिखती थी, बहुत स्पीड में लिखती थी, मुझे बहुत शॉ ये किताबे हैं, बहुत जादा लोग बहुत पढ़ते हैं, सच बताऊं तो मैं इतना नहीं पढ़ा मैं, और फिल्मे दे, कैसे देखती हैं और किस तरह की पखने आपको ये नीरज भाईया तो नहीं कहीं आसपा सुन रहे हैं, फिल्मे भी मैंने आभी देखना शुरू की ह मैं जब Barry John वहाँ पढ़ने गई एक्टिंग स्टूडी मुंबई में तो सिर्फ मैं ही थी जिनसे फिल्में देखी ही नहीं मेरे गषप परोष ऑडचियों थोड़ी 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 बहुत ने क्या हमारे गषप अड़ी को मेरे पिताजी ने ने पैक कर वाकर रख दिया क्योंकि हम सब लड़ थे खिए कि ये चानल लेकिन वो चैनल आई तो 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 ने आए मुश्किल थो महिना चली शायद घा इ विए नहीं देखी, अड़ोसी पड़ोसी किया ही टीवी देखिये मैंने तो फिल्में अभी देख रहे हैं, मैंने जो वर्ल्सिनेमा शुरुवा तो मेरी मुंबई जाके ही मैंने कुछ फिल्में जो हर फ्राइडे को आग दिखाई जाती थी तो मेरे लिए इदम सब कुछ नया है, मैं बहुत भॉचक्की होती थी वहाँ पर, सब कुछ ही इदम नया, कुछ मेरे दोस्त रहें FTIIIS से, मैं संदीब भी रहा है, तो कई बार बोले हो, वो लों, डिसकुशन बहुत कर देते हैं, मैं कभी डिसकुशन कर ही नहीं पाई, फि लुच मेरे नहीं नहीं आया मुझे, तो अभी मैं कुछ फिल्में देख रही हूं, अभी कुछ हैं मेरे दोस्तों मुझे बताते रहते हैं, लॉक्डाउन में मैंने बहुत अन लोग का दिमाग खाया है, तो अभी मैं उनसे पुछती हूं तो, चुकि मैं पस साधन नहीं, मैं अपने फोन में ही देख रही हूं, मैं आई थी सिर्फ, मुझे लगा था कि 31st को तो ख़तम हो जाएगा लॉक्डाउन, तो उसके बतार शूट ही करना है, तो मैं ऐसी आगई थी, मतलब, अभी मैं सिर्फ गुजारा कर दीए, मुझे तो कम चीजों में भी मैं बहुत अ बिनाम धाल हो गाल है, क्या था बहूते है करईम डिनाम होते है, ऊछार पही कर दो बोलते हैं, मैं वही जणा सिर्फ, कुछ सीन मुझे आध हो जाता है, यह सीन उन पी दो बहुता है, तो इसा हो शूट Qur excellent हुआ हिएसाल कि वह इता हम हं पुलृतений को कि अधिश ही हिए नहीं कि विब आप के साथ ऐसा हुआ है कि कोई करेक्टर आप कर रही है और वो आपके ओपर हावी हो गया हो आपकी नीजी लाहिट में भी आप ऐसे रियक्ट करने लगे है हाँ मुझे मैं एक पार्सी प्ले कर रही थी और ताहिरा का करेक्टर था जो पन्ना धाय कहानी दीपदान से भी बहुत और उसी दोस्त, जिसकी लोकल अरजन, मैं खुद वह पे छोटी थी और मैं 16th क Ji ती ति जब मैं पढाईी कॉलज मैं फर्स्त ऐर मतीम तब पड़ी तो मैं लेकिन मैं भी किसी की लोकल गारजयन माँ बनी हुई थी तो उसमें कुछ कुछ ऐसी घतनाई ऐसी हुई मैं नाटक भी करी थी वह बहुत इमोशनल नाटक है बहुत अमें ताहला का जो फिरदाद निभा रही थी कि जū Thornti को पड़ा blinking इज को बाब मीड़ के फिरता है पहाद हुई सिनियर ने प्रोट कि रहुत कि रहा है तो उससे निकल पानामे बहुत भूट कि रह ठीजिए इन तो भाषद के रहा हैं काफी टाइम सक निकलना बहुत मुछिल होता ताम तो वो किरदार और हमा मैम ने उसको डरेक्ट किया है मेरा वन अफ दौ फेवरिट प्ले है वो मुझे बहुत पसंद है मैं बहुत डरी हुई थी अससे की इस लीड करेक्टर मैम ने आपने मुझे दिया है भी एक हुए पर रहा लुँ जल्दी से निकलने पाती थी मैं ऑफ रूम में भी आती थी ना तो मेरी रूमेट बहुत डर्थी थी आज आज अपने आपने पानिया से पानि य आता रहेका प्ली हो जाती थी कुछ ताम तक तो वह एक करदार है जो मेरे साथ बहुत लंबे समय तक रहा, जब जब मैंने वना लोकिया, तब तकुछा होती थी मुझे, अब ही बहुत कम कहीं कनेक्ट कर पाती, सभी रज्जो है, तो मैं होघू, मैं होँगी तो मैं एक दम रज्जो ही बन जाती हूँ, कुछ मैं जहां पर जो काम कर रही हो तो उस पर रच बस जाती हूं अंसा लगता है मुझे फिर मुझे और दुनिया नहीं दिखती है मैं एक बार में बहुत सारे काम नहीं कर पाती हूं मैं एक बार में शाद एक ही काम कर पाती हूं तो अगर वो देखा जाय तो वो बहुत समय तक मेरे साथ और बहुत बहुत करीब भी है मैं बहुत रिलेट कर पाती हूं उस करदार से हलो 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 बोलती है लो हम आप से भी बात करेंगे आपके भी सवालों के जवाब देंगे और आपसे भी आपसे भी आपसे खुप्षारी मस्ती हाई अधित्या हाई मुकेश जी हाई सिंकिंग बोर्ड ओमाई गॉड है लो एंजी हाँ शिवा बोलो एंजी करें हाँ बिल्कुल तुम से सीख नायार कलरी पट्टू तुम इतने कमाल है ललका मैं मुझे कुछ भी नहीं आता है तुम भाईया तुम मुझे भी सिखा दो हाँ जोटी देंटी कर रहे है मैं भी खुद भी सीख रहा हूं आप दोगे से सच मैं तो दिवी एक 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 सिंपल सा सवाल है फनी सा बिल्कुल कि जब आप मुबाई से ayzy जब आप मुबाई से लाट कर आते हैं घर पे अशित मैं किया महले में काया एक्सेटेशन होती है और अर घरवालों ऐप क्या की कर में कैसा है रियक्त करें को अर अर असा कभी हुआ है नजीó है करते हैं कि अरे आओ चलो यह काम करो आप अपने मन से में कर लेती हूं अब अपने मन से कपड़े खरीद लो तो मम्मी कुछ बोलती नहीं है आज याद देखो मेरे को बहुत लाला चा रहे लिए हम इर मेरे को बना है एक दिनन लिखे औगो जाहिये हैं घाहिये घाहिए लाले में एह डिनाम है lunna पंडुबी, दलफरा, बहुत सारे नाम है, वो बना है, बना क्या ही हूँ अभी मैं खाऊंगी तो मेरी मम्मी वैसे ही मुझे नाठती है, इसा कुछ स्पेशल नहीं होता है, पर क्योंकि दूर रहती हूँ ना, तो मेरी फर्माइशे जो होती है, जितने फर्माइशे होती हैं उसके लिए डाठ पढ़ती है, डाठ में कोई कमी नहीं होई है, अभी भी मुझे डाठ पढ़ी है, मतलब मैं कोई चीज बोलती हूँ बराने को खाते सब हैं, लेकिन सिफ डाठ अकेले मुझे पढ़ती है, तो डाठ मुझे बच्पन से पढ़ती है तो चलता है, अभी मु कि मुझे रोना नहीं आए एक चोटा से किस्सा में मताती हूं मैं कॉलेज में थी और सेकेंड इर में ती डेली में और गॉालियर में गई थी मेरे मौसी जी के बेटी के शादी हो रही थी तो मैं सिरफ कुछ तयार हुए और कुछ तयार नहीं और बाल प्रॉपली सिर्फ हैर इंद्रा गांधी शौट बाल में इंद्रा गांधी लोग पासे आएंगे बडी बाल कटवाई के कैसे फैशन करके तो मैं इतनी रोई वहां पर से केंड एर में थी अची बड़ी इतना ही बोला था उची अवाज में एक अलग तरीके से डाटी नहीं मम्या जब इतनी तो मुझे कोई उची अवाज में बोलता है तो शायद बेगब थपड से डर नहीं लगेगा उसनाक्षी सिन्ह का डालोग याद आगिया देखो थपड से डर नहीं लगता है मुझे डाट से डर लगता है डाट पर रोना निकल जाता है मेरा ऐसा होता है अभी भी मम्मी बह आखे लोगों को हाओ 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 आखे बहुत ही जल्दी रोना हाँ बहुत रोना आते है हमें हपु सिंह का है मुझेज है अपने घरे बैठे गई गूई चिल यह अब बंभाई में है है यह कुट है आप थैंक्व अगले आपको दान्स मेंटर रह चुकी है आप नहीं मैं डान्स मेंटर नहीं रह चुकी हूँ एक एक एक्टिंग रियाल्टी शो हुआ था सबसे बड़ा कलाकार सोनी पर तो उसमें तो उसमें मेरा जो शिश्य रहा है बच्चा विरद और मैं उसकी गुरू ऐसे तो वो एक्टिंग मेरा पहला रियाल्टी शोर था वो जिसे कि अब यह मेरा पर्सनल सवाल है कि आप किस एक्टिंग मैथेड को फॉलो करते हैं या फिर तो वो अपने आप पी रियक्ट होता है मेरा मुझे बढ़े-बड़े नाम है बहुत बहुत महान है, सब्सक्राइब करते हैं, मुझे सब उन्हीं पता है, मैं वहाँ पर हूँ, आप जैसा बोलेंगे, वैसा जवाब मुझसे आपको मिलेगा, ऐसा, गीवन टेक एजुकेशन कितना फिर मैटर करता है, एक श्टुडेंट के लिए, आप देखें वर्क्शॉप अब वोईस की बात होती है, ठीक है वह आप आवाज को कैसे इस्तमाल करते हैं, या आप जैसे, आप माइजनर पढ रहे थे, ठीक है, रेपटेशन, आप स्कृप को बहुत बार पढ़िये, अगर आप नहीं आपने यह थोड़ा बहुत भी नहीं जाना है, या नहीं पढ़ा है, ठीक है, तो आप पता ही नहीं है कि स्कृप को कितनी बार पढ़ना, आप ने इसे देख लिया, आप या आदी नहीं यह लाइन सो आप पहुँच गए, आप रटिये मत यह सामने वाला भरेगा, तो वह अपने भरेगा ना, वरना भरने यह गुझाईशी नहीं रहेगा, आप ही फूलो के गहें कि मैं यहां पे यह एमोशन दूँगा, यहां पे मिरी नजरे उठाओंगा, कई लोग ऐसे रिहरसल भी करके आते हैं, पूरी बहुत जादा, पर वहां जाके गरमानो डिरेक्टर ने चेंज करवा दिया, तो क्या करेंगा, वहां सारी चीज हैं, अगर आप भर के रटके जाना, आपको ग्यान केते हैं, पढ़िए सब कुछ आप, सुनिये सब की, सब की चीजन सुनिये, लेकिन हमको जब अब अग्टिं की जब बात करते हुआ है तो उसके गुंजाष तखना चाहिए तो मैं उस मिंजाष रखती हुँ, हम लोग डिलो दो बहुत बाहर दती हुँ, मैं कई बार पढ़ती हुँ पर मैं ऐसे कोई टोनिया, वो फिक्स नहीं करती हूं कोई चीजे, मैं खुली रखती कि script में ये घटना ये घटना इस scene में ये बात हो रही है तो उसके आज पास की चीज़ें आप बोलते हैं तो वही बते हम तो मैं सुनती हूँ मैं मैं एक्टर को सुनती जरूब हो जान से कि आप सुन रहे हो कई पर यह होता है बहुत आप सुनने तो भी आपको आगे आद नहीं आता है आप क्यू बूल नहीं जाते हैं ऐसा नहीं कि आप नहीं बूलते हैं तो वहाँ पर वो काम है आपका मैनेश्टरी आप कि अगर आप बूल जाते हैं तो आप कैसे कवर अप करते हैं क्या चीज़ें तो ये आपको सिखाता है आपको इस चीज़े करते हैं सीन को तो अगर आप मुझे पता ही नहीं होता है कि भाई यह ऐस चीज़ें ऐसे होती है तो बिना आप स्कूल गए तो मैं काखा कैसे सीखती घर में एक शेत्र आपको एक हिसाप का सिखाता है उसके आगे की चीज़ें आपको इंस्ट्यूट सिखाता है तो इसके एपको जाना जाना कहीं बिलकुल काम आती है चीज़ें पर अगर यह पूछा जाए कि आप यहां पर कौन सा मेथड यूज करती है बहुत ही मुश्किल सवाल है मुझे तो आज तक समझ भी नहीं आपाया, मैं कहां पे कौन सा माइसर आया, कहां पे स्टिफ इन बुक आपे क्या चीज़ है, तो मुझे बिल्पल समझ में, आज तक समझ में नहीं आया, मुझे पता है कि मैं वहां पर होती हूं अस जगा पर, रजो किछन में खाना बना रह है और हपू आएगा, तो हपू की बात वह सुने गी उस जगह पर रजो किछन में खाना प्रवपली बना रही होती हूं मैं कुछ देख लेती हूं मैंने का यह आप मुझे बना कर मैं बनाऊंगी और वहां पर होती हूं उसके बाद घटना पता है कि घटना घटेगी उसके आप मैं सर्णसाओं थे हैं आप तो आपको काम करते करते समझ में आता जाते है आपको अच्छा अरकिस अधिया अच्छक पूंज यह समझेगा, आप काम न है ठीक है और जात sharing, अन्य क्यो dönूशनpel थारिम बता रहा है। मैंने वह भी आप ही हैं! ऐप समझे गए!! पाद संब्र हो बाहरे तुम, वह भी हम है! कामना भी हम ही है! हा लेकिन डिसका। मेरे नाम शीवा है और ये मैसा बोलूंगा तो अभी मैं जो वे लड़का ये ना उसे नाम शावиях आप कामना पार्थक जी के बारे में बताइए लेकिन आप बताएंगे तो आप कैसे बोलेंगे कि मेरा नाम यह है कैसे लोकल लोग होते है अरे यार मेरे को समझ निदे आये कर रहा है बैया मराथी नहीं मेरे को मराथी नहीं आती जाओ अपाओ अब आप अबदी निकल जाएगी मेरे मुझसे अबदी नहीं कर सकते हैं देखो, मेरा दोस्त है, Sam, उसने लिखा, नहीं भाईया, देखो, डर जाते हैं लोग, मला माराथी ये इतना इबाओ वह चाहरा था कि एक लोकल माराथी जो टाच होता है, वो मेरे को तेरे को टाइब कुछ वे, मैं अपने हाथ कड़े करती हूँ, कान पकड़ती हूँ, सर्ची, ये करोंगी मुझे मुझे मुंबई से भगा दिया जाएगा ये लोग जब तक नहीं जाएगे, इनको एक घंटा मतला लोग डाउन में भी मैं इनको लोग कर देती हूँ, समचा घर के अंदर भाई मेरे बहुत सरी बहुत मुझे बुलावा आ रहा है, तो, सौरी ये गेम अगर हम नहीं खेल पाएं तो चलेगा क्या, चलेगा, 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 इसके लिए, इसके लिए माफी मांग लेते हैं, ये, अरे कोई बाती है, ये तुम आओगे तो मैं तुम्हार सब खे बहुत सारे लोग जुड़ेते, बहुत सारे लोग हैं, अच्छा, बहुत सारे लोग हैं, अच्छा, आप सभी ने एक घंटा जहल लिया, मुझको उसके लिए, शुक्रिया, थैंक्यू बोलाए आपको, और फिर हम ऐसी बाते करेंगे, I think हर दिन, आर्टन क्लिक पे कोई न जए वह आँ, जैंने क्ताउ सल्सीं ये लिए, सीज है धाँ एक च्छा, इल्टन क्रिकंह दिन आप से लिए, सोच्छा है नवने जी रिम प्रनि ये निखाए गिक तो प्र पुलाकात होई गो, हाँ होई है बाद में ठीक है शिवा तो हम तो ताटा बाई बोलते हैं? बिल्कुल नहीं तुम थैंक यू मैं बोलो यार्थ वोफुली कि पतानी लोगों को अच्छा लगा थैंक यू, थैंक यू सो मच अंकी, थैंक यू सो मच ताटा बाई बाई बोल ले हैं, फिर मिले हैं, ऐसी बाते करें खूब सारी और शिवा को बहुत ज़्यान है, बहुत साही चीजें से बहुत इतने सीखा है, मैंने इतना सीखा नहीं है पर मुझे बहुत अच्छा तुमाई वीडियोस देखती हो मैं, तो मुझे बढ़ा अच्छा लगता है ठीक है, आसी सीखते रहो, मुझे भी सिखाते रहो बिल्कुल, बिल्कुल चलाँ, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, बाई-बाई सीखते रहने केक लिए, आप Art On Click क को फॉलो करिए, और अगर आप आर्टिस्त है, तो जरूर अपना Art Form अपने हमें टीक करिए हमें टेक्स करिए, हमारा WhatsApp number है, हमारा Mail ID है आप जो भी Art Form करते हैं आप क्राफ्ट करते हैं, पेंटिंग करते हैं, डांस करते हैं, तो हमारे साथ जुडिये और एक आर्टिस्टिक वर्ल्ड क्रियेट करेंगे, हम सभी मिलकर एक दिन, तो थैंक यू सो मच, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, थैंक यू, थैंक यू सो लो, बाई, और सोशल